हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel SHODH ADDA पर। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हायर एजुकेशन से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर आपको मिलेगी, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे वो एडमिशन से रिलेटेड हो, चाहे वो फेलोशिप से रिलेटेड हो, चाहे वो पीएचडी से रिलेटेड हो, चाहे वो रिसर्च से रिलेटेड हो या अदर एजुकेशन डिपार्टमेंट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन हो। आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ एक assistant professor की जॉब, वो भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। जी हाँ दोस्तों, श्यामलाल कॉलेज जो Delhi university का है उसमें assistant professor की जॉब आई है परमानेंट। उन्हीं के बारे में मैं बात करने वाला हूं कि इसमें जो पोस्ट है वो कितनी है, क्या है, वो सब हम बात करने वाले हैं। ठीक है, ये इसका ऑफिशियल नोटिस है, यहाँ से हमने ऑफिशियल नोटिस इसका डाउनलोड किया है। देखते हैं हम इस ऑफिशियल नोटिस में क्या-क्या है। देखिए दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन आया है ये दरअसल जुलाई को आया है। तो assistant professor के लिए रिक्रूट किया जा रहा है इस कॉलेज में, जो श्यामलाल इवनिंग कॉलेज है उसमें आपको असिस्टेंट जो लेवल होगा आपका assistant professor का, वो होगा पे लेवल टेन। जो आपका सत्तावन सात सौ का जो पे स्केल है वो मिलेगा। सत्तावन सात सौ का मतलब क्या है कि सत्तावन हज़ार सात सौ जो है वो क्या है कि बेसिक पे है, तो उससे आपको अराउंड एट्टी टू नाइन्टी थाउजेंड मिलेंगे स्टार्टिंग में, ठीक है, जब आप ज्वाइन करोगे। अब हम बात करते हैं इसका एप्लीकेशन फॉर्म कब तक फिल हो रहा है, ठीक है, लास्ट डेट क्या है। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप फिल कर सकते हो ग्यारह अगस्त तक, ठीक है। अभी अगस्त चल रहा है तो अभी अगर आपने इस फॉर्म को नहीं फिल किया है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो और सेंट्रल यूनिवर्सिटी में assistant professor बनने का जो आपका सपना है उसको पूरा कर सकते हो, ठीक है। तो ग्यारह अगस्त इसकी लास्ट डेट है। अब मैं बात करता हूँ कुछ अदर जो इसकी, अ, इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, ठीक है, उनके बारे में, ठीक है। देखिए किस किस सब्जेक्ट में कितनी इसमें सीट आई है वो मैं बताता हूं आपको। अगर आप कोई भी ऐसे कैंडिडेट हो जिनका मास्टर्स हुआ है कॉमर्स सब्जेक्ट में विद द फिफ्टी फाइव परसेंट और उनके पास नेट है, तो उनके लिए यहाँ पर टोटल ट्वेंटी वन पोस्ट है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं कंप्यूटर साइंस की तो उसमें पांच सीट है। जिस अगर मैं इकोनॉमिक्स की बात करूं तो इकोनॉमिक्स वाले बच्चों के लिए भी बहुत सुनहरा मौका है, सात सीट है, जिसमें से अगर आप जनरल में हो तो दो सीट आपके लिए है, एससी के लिए एक सीट है, ओबीसी के लिए एक सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो सीट है और एक हमारी जो है फिजिकली हैंडीकैप के लिए है। अगर हम बात करें वहीं पर हिंदी और इंग्लिश की, दोनों में छः छः सीट है। हिस्ट्री सब्जेक्ट से अगर आपका मास्टर्स है तो आपके लिए तीन सीट है। वहीं पर अगर मैं बात करूं पॉलिटिकल साइंस की तो पॉलिटिकल साइंस में छः टोटल सीट है, छः।
अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिन जिसका फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड जो है सब्जेक्ट्स में मास्टर्स हुई है और नेट है तो उनके लिए एक पोस्ट है। और वो अगर आप इन्वायरमेंटल स्टडीज़ से रिलेटेड हैं तो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ में आपके पास टोटल दो सीट है। तो कुल मिलाकर यहाँ assistant professor की जो है साठ सीट है। एक अच्छा मौका है आपके लिए जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में assistant professor बनने का। और यहाँ पे आपका डायरेक्ट इंटरव्यू होता है, कोई रिटर्न नहीं है, कुछ नहीं है। अच्छा खासा पे स्केल मिलता है आपको स्टार्टिंग में eighty to ninety thousand. Permanent post है, ठीक है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑब्वियसली, ठीक है, तो एक अच्छा मौका है। अब हम बात करते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। अगर आप कोई भी ऐसे कैटेगरी से बिलोंग करते हो जो आर्ट्स से हो या कॉमर्स से हो या फिर ह्यूमैनिटीज़ से हो या लॉ से हो या सोशल साइंस से या साइंस से या लैंग्वेज से या फिजिकल एजुकेशन से, ठीक है, तो आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो क्या होनी चाहिए, या तो ए होनी चाहिए यानी ये होनी चाहिए दो, या फिर ये वाली होनी चाहिए। पहली मैं एलिजिबिलिटी बताता हूँ, आपकी मास्टर्स होनी चाहिए कंप्लीट विद द 55% मार्क्स, ठीक है। इसके अलावा आपका क्या है, यूजीसी नेट क्लियर होना चाहिए। ये दो इसकी बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ बी पॉइंट क्या है, ठीक है, या तो आपके पास ये वाली एलिजिबिलिटी होनी चाहिए या ये वाली होनी चाहिए। अगर आप पीएचडी डिग्री आपने कहीं से भी ऑब्टेन किया, या तो फॉरेन यूनिवर्सिटी से या किसी भी इंस्टीट्यूट से जो आपका टॉप 500 में आता है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है, उससे आपकी यूनिवर्सिटी से क्या होनी चाहिए, पीएचडी होनी चाहिए। इसके अलावा क्या है कि आपका ये भी हो सकता है कि academic ranking of the world university of the Shanghai, Shanghai है, आपको पता ही है चाइना की, ठीक है, और वहाँ से भी आपकी यूनिवर्सिटी से क्या है पीएचडी हो सकती है। दूसरी बात, अगर पीएचडी आपकी है तो आपको नेट की ज़रूरत नहीं है। यूजीसी ने ऑर्डिनेंस दिया है अभी लेटेस्ट 2022, 2023 में भी और 2018 में भी, तो आपको नेट की ज़रूरत नहीं है, आप एग्जेम्प्टेड हो, आपको सिर्फ वहाँ डिग्री है तो आपको सीधा फॉर्म भरना है और इंटरव्यू देना है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि अदर कोई एलिजिबिलिटी तो यहाँ नहीं है, वो मैं बात करता हूँ, ठीक है। ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, जैसे मैंने आप सबको बताया कि ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, आपको इंटरव्यू देना है और इंटरव्यू पे आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, assistant professor के लिए। ये भी मैं बताऊंगा कि इसमें जो मार्क्स मिलेंगे, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है और उसमें कितने मार्क्स किस चीज़ के लिए मिलेंगे, कैसे शॉर्ट लिस्ट होंगे, आप होंगे कि नहीं होंगे, ठीक है। तो ये आप एंड तक ज़रूर देखना। देखो ये मैंने बता दिया आपको कि ये परमानेंट है, ठीक है, और नेट की एलिजिबिलिटी चाहिए, ये सारी बेसिक चीज़ें, ठीक है। अगर पीएचडी है तो आपका नेट वेट एग्जेम्प्टेड है, ठीक है, वो सब चीज़ें आपको पता ही है। पीएचडी डिग्री अगर किसी के पास है तो वो रेगुलर होनी चाहिए। आज मुझसे एक बच्चा पूछ रहा था वीडियो में कि सर मेरी जो पीएचडी है वो पार्ट टाइम है, तो पार्ट टाइम वालों के लिए नहीं है ये। आपकी पीएचडी रेगुलर होनी चाहिए, ठीक है। आपकी जो पीएचडी है वो एक्सटर्नल के द्वारा उसका वाइवा होना चाहिए, उसमें से आपके पेपर भी निकलने चाहिए। ये सारी चीज़ें इन्होंने दी हुई हैं, ठीक है। ये एटलीस्ट दो पेपर निकलने चाहिए आपकी पीएचडी का जो काम है, जो किताब है, जो बुक है, जो थीसिस है, उसमें से, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पे आपको पेपर प्रेजेंट करने हैं उसी काम से रिलेटेड, अपनी थीसिस से रिलेटेड, ठीक है। तो ये सारी इसकी बेसिक एलिजिबिलिटी थी, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ इसकी अदर जो है कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर होगी। देखो आपको फॉर्म कहाँ भरना है मैं अभी बताऊंगा आपको, क्योंकि मैंने भरा हुआ है, मैं दिखाऊंगा कि कहाँ से फॉर्म भरना है, ठीक है। जस्ट वेट। अब मैं बताता हूँ फ़ी कितनी है। अगर आप जनरल कैटेगरी से, ओबीसी से हो या ईडब्ल्यूएस से हो तो आपकी जो फीस है वो पाँच सौ रुपये है। अगर आप एससी कैटेगरी से हो, एसटी कैटेगरी से हो या फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी से हो या वुमेन हो तो आपकी कोई फीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये फॉर्म भरना है। तो मेरी ये सजेशन है कि अगर आपके पास नेट है और आप एलिजिबल हैं, आप कोई भी ऐसी कैटेगरी से हैं तो आपको तो मस्ट भरना ही चाहिए ये फॉर्म, ठीक है। ये देखने के लिए कि आपको जो है वहाँ से कॉल लेटर आती है कि नहीं इंटरव्यू के लिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। अब इसके बाद मैं बताता हूँ कि किस चीज़ के ये कितने मार्क्स देते हैं, ठीक है, और मुझे किस चीज़ के मिले हैं, किस चीज़ के नहीं मिले हैं। मैंने ये फॉर्म भरा है श्यामलाल का, वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आपके ग्रेजुएशन में क्या है 80 परसेंट मार्क्स है या उससे ऊपर मार्क्स है, 80 या 80 से ऊपर है तो आपको 21 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अगर आपके ग्रेजुएशन में 60 से 80 के बीच में कोई भी परसेंटेज है, चाहे 60 हो या 79 हो, ठीक है, या इवन की 80 हो, तो आपको 19 मार्क्स मिलेंगे, 19 नंबर मिलेंगे। अगर आपके 55 परसेंट है या उससे कम है, ठीक है, तो आपको कितना मिलेंगे, 16 नंबर। अगर आपका 45 से 55 के बीच में है तो आपको कितना नंबर मिलेंगे, 10, ठीक है। इसी तरीके से पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आपका 80 या उससे ज़्यादा नंबर है तो आपको 25 नंबर मिलेंगे। अगर 60 और 80 परसेंटेज के बीच में है तो आपको 23 नंबर मिलेंगे। अगर आपके 55 से 60 के कहीं बीच में है तो आपको 20 नंबर मिलेंगे। वहीं अगर किसी बच्चे ने एमफिल कर रखा है जो इसको देख रहा है, तो एमफिल वाले बच्चे ने अगर अपनी एमफिल 60 परसेंट या उससे ज़्यादा परसेंटेज से की है पास तो उसको 7 नंबर मिलेंगे। अगर 55 परसेंट या उससे कम से की है या 60 और 55 के बीच से की है तो उसको 5 नंबर मिलेंगे। अगर कोई भी ऐसा कैंडिडेट है, मुझसे बहुत सारे कैंडिडेट पूछते हैं सर पीएचडी क्यों करें, क्यों करनी चाहिए, क्योंकि देखो यहाँ मेंशन है पीएचडी के लिए 25 नंबर हैं, ये तो कॉलेज में मिल रहे हैं, और यूनिवर्सिटी में पीएचडी के लिए 30 नंबर हैं, तो ये कोई भी नहीं काट सकता, आपको नियर बाई भी नहीं आ सकता, इसलिए पीएचडी करनी चाहिए। तो पीएचडी के आपके 25 नंबर लगेंगे। अगर आपका नेट विद जेआरएफ है, यानी आपके पास जेआरएफ है, सीधी सीधी बात है, तो 10 नंबर मिलेंगे, सिर्फ नेट है तो आपको 8 नंबर मिलेंगे। अब आते हैं इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पे, जिस पे मैं अभी रिसेंटली वीडियो बनाऊंगा। इसके बाद पब्लिकेशन कैसे करें, कितने मार्क्स मिलते हैं, क्या पब्लिकेशन के यहाँ पर 6 नंबर हैं, एक पब्लिकेशन के 2 नंबर हैं, ठीक है। इसकी डिटेल में मैं वीडियो बनाऊंगा तब आप देख लेना। तो यहाँ पे सिर्फ ये देख लो, अगर आपके पास एक पेपर है, रिसर्च पेपर पब्लिश्ड हुआ है, चाहे वो पीयर रिव्यूड में हो चाहे यूजीसी केयर लिस्टेड में, तो 2 नंबर मिलेंगे। इसी तरीके से मैक्सिमम 3 पेपर के नंबर मिल सकते हैं, 6, ठीक है।
अगर आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है, एक साल का टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए आपको दो नंबर है, ये देखो मेंशन कर रखा है two marks for one year, ठीक है। अगर आपने पीएचडी के बाद पोस्ट डॉक्टरेट कर रखी है, यानी पीएचडी के बाद जो फर्दर डिग्री होती है वो कर रखी है, तो आपको दस नंबर मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी अवार्ड है इंटरनेशनल लेवल का या नेशनल लेवल का, ठीक है, तो उसके लिए आपको तीन नंबर मिलेंगे। अगर आपके पास कोई भी अवार्ड है स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू, ठीक है, तो उसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। ये जो नंबर है दो, तीन, दस, छः, ठीक है, इन सबको मिला के टोटल यहाँ से नीचे तक ये सौ नंबर बन जाते हैं। अगर इनमें से आपके पचास नंबर बनते हैं, ठीक है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए ये सारा क्राइटेरिया है। अगर आपके पास एमफिल है, ठीक है, एमटेक है, ये सब चीज़ है और पीएचडी भी है, तो आपको 25 नंबर मिलेंगे। नेट जेआरएफ के मैक्सिमम 10 नंबर मिल सकते हैं, अवार्ड के तीन नंबर मिल सकते हैं, एकेडमिक के 84 नंबर है, जिसमें से क्या है रिसर्च पब्लिकेशन के छः नंबर जो अभी बताया, टीचिंग एक्सपीरियंस के 10 है जो मैंने अभी बताया, ठीक है, कैसे मिलेंगे, टोटल 100 है। अब क्राइटेरिया क्या है कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये फॉर्म भरूं मैं और शॉर्टलिस्ट होऊँगा कि नहीं होऊँगा, ठीक है। स्क्रीनिंग कमेटी एक होती है, स्क्रीनिंग कमेटी का मोटे तौर पे ये समझ लीजिए कि वहाँ पर एक कमेटी होती है जो ये देखती है कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, और अगर आपके वो नंबर जो उन्होंने एक लिमिट बना रखी है उसके ऊपर है या उतने हैं तो आपके लिए इंटरव्यू आएगा, वरना नहीं आएगा। अब मैं बताता हूँ कितने नंबर आपको चाहिए अगर आपको इंटरव्यू आएगा तो। जो मैंने ऊपर नंबर बताया उसके हिसाब से अगर आप जो है applicants less than 65 marks for university department and 50 marks for the college, जो टोटल ऊपर ये वाले 100 नंबर थे, ये टोटल मिला के ये 100 हो गए, ठीक है, 84 एंड 690 और 10 ये हो गए 100। इन 100 में से जो 100 मार्क्स है इसमें से अगर आपके 65 मार्क्स नहीं है तो आप यूनिवर्सिटी के लिए अगर ट्राई कर रहे हो, यूनिवर्सिटी में जो डिपार्टमेंट होते हैं तो उसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो कंपलसरी आपके 100 में से वो पैंसठ बनने चाहिए, चाहे वो पेपर पब्लिकेशन को मिला के या अवार्ड को, हर चीज़ को मिला के, ठीक है। और जैसे ये कॉलेज है, श्यामलाल एक कॉलेज है, इस कॉलेज के लिए आपको मिनिमम 50 नंबर चाहिए, ठीक है। अगर 50 नंबर हैं तो आपका क्या है, इंटरव्यू आएगा, ठीक है। रिलैक्सेशन मिलती है आपको पाँच मार्क्स किसके लिए, अगर आप एससी कैटेगरी से, एसटी कैटेगरी से या फिजिकली हैंडीकेप से, यानी जो 50 नंबर ये इन्होंने लिख रखे हैं तो 45 नंबर अगर आपके होंगे और कॉलेज में ट्राई कर रहे हो तो एससी एसटी या फिजिकली हैंडीकेप का इंटरव्यू आएगा। और अगर आप जो है यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो तो आपके 60 परसेंट है और इस कैटेगरी से हो तो तब भी आपका इंटरव्यू आएगा। अब मैं दिखाता हूँ ये अप्लाई कहाँ से करना है और मैंने अप्लाई किया था, मेरा किस किस में इंटरव्यू आया, क्या कैसे मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। जस्ट वेट, देखो यहाँ पे आपको जाना है कॉलेजेस ऑफ द यूनिवर्सिटी, ठीक है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है college recruitment, C O L R E C dot U O D dot S C dot in. ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पर जो है रजिस्टर कर रखा था, तो इसीलिए मुझे क्या करना है, सिंपली अपनी लॉगिन करना पड़ रहा है, ठीक है। हाँ देखो ये मैंने सारे फॉर्म भरे थे, ये इनकम्प्लीट थे, दो मेरे कंप्लीट फॉर्म थे। देखो फीस मैंने सिर्फ दो की पे की है, ये वाला पेड है और ये वाला। इसमें भी देखो शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू, इसमें भी शॉर्ट लिस्टेड फॉर इंटरव्यू, ठीक है। दोनों में मुझे शॉर्ट लिस्ट हुआ था। ये मैंने अभी फीस पे नहीं की है श्यामलाल कॉलेज की, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ किस चीज़ के कितने मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। देखो ये सारी मेरी एप्लीकेशन, इसमें क्या होता है ड्यू में अगर आप एक बार फॉर्म भरोगे तो सारे के सारे जो भी आपकी डिटेल है वो इसमें सेव हो जाती है, फिर आपको बार बार भरने की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ के लिए भी बनाऊंगा कि इसमें जो फॉर्म भरते हैं ना, बेसिकली इसमें ना हर चीज़ लिखनी पड़ती है, खुद टाइप करनी पड़ती है, ठीक है। ये पूछता है कि आप टीचिंग में क्या करोगे, क्या तरीके होंगे, ये वो, क्यों जॉब करना चाहते हो, क्यों इसी यूनिवर्सिटी में, तो वो सारे तरीके होते हैं, वो मैं बताऊंगा आपको एक अलग सेपरेट वीडियो में कैसे फॉर्म भरते हैं। अभी ये बता रहा हूँ मार्क्स किस किस चीज़ के मिलते हैं, ठीक है। देखो यहाँ मेरे कितने परसेंट मार्क्स है ग्रेजुएशन में, 63.2, तो मेरे लिए 19 मार्क्स मिले, क्योंकि मैं 60 और 80 के बीच में आ रहा हूँ। अगर 80 के ऊपर होता तो मुझे 21 मार्क्स मिलते, ठीक है। इसी तरीके से मेरे मास्टर्स में है 62%, क्योंकि 60 और 80 के बीच में है तो मुझे 23 मार्क्स मिल रहे हैं, ठीक है। मेरा नेट है, ठीक है, और नेट के भी यहाँ पे मुझे फेलोशिप भी मिली हुई है, जेआरएफ नहीं है, तो इसलिए मुझे सिर्फ 8 मार्क्स यहाँ पे मिले हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं बताता हूँ और किस चीज़ के मार्क्स मुझे मिले हुए हैं। देखो एक मैंने प्रोजेक्ट की हुई है आरबीआई की, ठीक है, अपने सुपरवाइजर के साथ, वो मैंने की थी 3 महीने के लिए। एक प्रोजेक्ट के मार्क्स आपको मिलते हैं 2, अगर 3 महीने की है तो आपको आधा मिलेगा, 6 महीने की है तो 1 नंबर, तो मुझे यहाँ मिला हुआ है आधा नंबर, ठीक है। और मैं बताता हूँ और मुझे किस चीज़ के मार्क्स मिले हुए। दो मेरी जो है पब्लिकेशन है, एक जस्ट आने वाली है इन्हीं दिनों, उसकी हार्ड कॉपी अभी नहीं आई, इसीलिए वेट कर रहा हूँ, वरना टोटल मेरी 3 पब्लिकेशन है, एक पीयर रिव्यूड में, दो मेरी इसमें है यूजीसी केयर लिस्टेड में। तो 2 मार्क्स देखो इस पेपर के लिए कितने मिले, 2 मिले, इस पेपर के लिए कितने मिले, 2 मिले, ठीक है। तो टोटल मार्क्स मुझे कितने मिले, 4 मार्क्स ये हो गए मेरे, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, वेट कीजिए, ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, ये कैसे कैसे होता है। ये सारी चीज़ मैंने कर दी है, ठीक है, फिल।
देखो मैं आपको यही बताने वाला था, एकेडमिक्स में टोटल मुझे मिले हैं 50 मार्क्स, ठीक है, जो 50 है 50 में से मुझे 50 मिले हैं। रिसर्च पब्लिकेशन में मुझे 6 मार्क्स मिले हैं, ठीक है, सॉरी 6 मार्क्स में से 4 मार्क्स मिले हैं, क्योंकि मैक्सिमम 3 पेपर के मिल सकते हैं। मेरा तीसरा मैंने अभी डाला नहीं क्योंकि उसका इन्हीं दिनों किसी दिन भी ये आ सकता है पब्लिकेशन का हार्ड कॉपी, ठीक है। 2 का मैंने डाला है तो 2 का मुझे 4 नंबर मिला है। एक्सपीरियंस मुझे रिसर्च का है 3 महीने का, तो इसलिए 0.5 उसका मिला है। तो मेरा टोटल कितना हो गया, 54.5 मेरे मार्क्स हो गए 100 में से। तो मेरा इंटरव्यू 100% आएगा, क्योंकि इसकी क्राइटेरिया क्या है जो अभी हम मैंने आपको बताया था, उसका क्राइटेरिया है पचास नंबर आपके होने चाहिए, ठीक है। ये देखो, ये सारे मेरे मार्क्स यहाँ लगे हुए हैं, ठीक है, ये देखो, ठीक है, ये मेरे, ये देखो, ये रिसर्च का स्कोर है, ठीक है, ये यहाँ से 2 नंबर ये सारे लगे हुए हैं। तो इस तरीके से आपको मार्क्स मिलते हैं। तो आपको भी अगर लग रहा है कि आपके 50 मार्क्स हैं या उससे ज़्यादा हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कीजिए, ठीक है, ताकि आप जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में Assistant Professor की जॉब ले सकें और आप अपना अपने फ्यूचर को और अपनी फैमिली के फ्यूचर को ब्राइट कर सकें। आई होप कि अब आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी स्टिल अगर किसी को डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं ऑलवेज अवेलेबल हूँ आप सबके लिए, ठीक है। और मैं जो है अपना टेलीग्राम का लिंक भी शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप मुझे टेलीग्राम पे जो है जुड़ के वहाँ पर भी कमेंट या फिर जो है टेक्स्ट कर सकते हो, जो भी आपके डाउट है या इससे अलग भी कोई डाउट है किसी भी तरीके के हायर एजुकेशन या रिसर्च से या एजुकेशन से या जॉब से या पीएचडी से या फेलोशिप से, किसी भी तरीके के हैं, तो मैं उन सब के लिए जो है आपको जितना मैं हेल्प कर सकता हूं मैं उतनी हेल्प करूंगा। Thank you so much for watching this video. Please इसको सब्सक्राइब ज़रूर करना चैनल को और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि जो भी जिसको भी ज़रूरत है ऐसी वीडियो की या ऐसी चीज़ों की तो वो उस चीज़ का मैक्सिमम बेनिफिट ले सके। Thank you.